अस्सलामुअलैकुम एंड welcome back. कैसी है मेरी प्यारी यूट्यूब की फैमिली? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे। हम भी alhumdulillah ठीक हैं। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा कर लूँ, कल की वीडियो पे आपने मुझे बहुत सा प्यार दिया, बहुत दुआएं, बहुत ज़्यादा मुबारकबाद दी, उसके लिए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। उम्मीद है आपको आज की वीडियो भी पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना और, और जिन लोगों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अभी आज हम घर जा रहे हैं बेबी को लेके। शावीर और अम्मी जो हैं वो घर पे ही हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, तो अभी हमने गाड़ी में बैठ के उन्हें कॉल की कि हम आ रहे हैं। तो थोड़ा सा ही रास्ता है, तकरीबन दस मिनट लगते हैं। तो अभी हम फाइनली घर पहुंच जाएंगे। तकरीबन चार दिन के बाद मैं घर जा रही हूँ और मैं सोच रही थी कि शावीर का रिएक्शन पता नहीं कैसा होगा, क्योंकि hospital में तो उसने आ, कुछ ज़ाहिर है थोड़ी देर के लिए आता था और चला जाता था, तो अब मुझे सही तरह से पता नहीं है कि वो बेबी को देख के कैसे रिएक्शन देगा। तो अभी खैर घर चलते हैं, फिर देखते हैं कि शावीर का जो है वो मूड कैसा होता है। मुझे ना थोड़ा सा शावीर से डर भी लग रहा है कि वो पता नहीं कैसे रिएक्ट करेगा, क्योंकि वो हमारे साथ ज़ाहिर अकेले ही रहता था, तो फिर शेयर करना जो होता है वो बहुत <laughs> मुश्किल होता है। अच्छा, ये जो गिफ्ट कुछ थे इसके पैक हुए हुए भी थे, तो वो मैंने इसे दे दिए हैं। और ये इन शावीर ने, अम्मी ने और मेरे हस्बैंड ने जो है वो थोड़ी सी डेकोरेशन की थी। एंड टाइम पे इन्होंने ज़ाहिर है सारा कुछ किया, तो बलून वगैरह इन्हें मिले नहीं थे, तो जल्दी जल्दी जो इन्हें मिला इन्होंने कहा कि हम थोड़ी बहुत जो है वो कर देते हैं। खैर मुझे बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे ये केक वगैरह भी इन्होंने लाया हुआ था। अच्छा, इन्होंने ये सारी चीज़ें ना सरप्राइज़ रखी हुई थी, आ, मेरे साथ कुछ भी शेयर नहीं था किया। लेकिन जैसे ही मैं घर आई तो शावीर मुझे कहता है कि मामा हमने उस कमरे में बलून लगाए हैं, आप जल्दी से आओ। तो मैं फिर जाके मैंने देखा और फिर केक वगैरह का भी ला के रखे हुए थे। शावीर मुझे लेके किचन में आ गया, कहता कि केक भी लाया हुआ है तो आओ साल सालगिरह उसे होता है कि उसकी सालगिरह इसलिए केक लाया है तो आओ का, काटते हैं। तो अभी वो यहाँ पे मेरे साथ खोल रहा था और कह रहा था कि चलो जल्दी से लेके आ आके ना टेबल पे रखो और हम काटते हैं। मैंने कहा चलो सही है, अभी काट लेते हैं। ये सारी तैयारी जो है वो मेरे और बेबी के घर आने की खुशी में की गई थी। अल्लाह ताला सब के लिए खुशियों का टाइम लाए और सबको जो है वो औलाद जो है वो अता फ़रमाए। जिन जिन के पास औलाद नहीं है अल्लाह सबको खुशियाँ दे, सबको औलाद अता फ़रमाए। यहाँ पे ये केक वगैरह था, अभी हम ये काटेंगे और अम्मी ने खाना भी बनाया हुआ था, मैंने कहा वो भी चलो साथ रख दे, साथ में ही बैठ के खा लेते हैं। और हम तीनों ने मिल के जो है वो केक काटा था यहाँ पे ना। तो अब मैंने अपने हस्बैंड से बोला कि वो आप हमारी थोड़ी सी वीडियो बना दे ताकि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी ना शेयर कर सकूँ। छोटे छोटे क्लिप बस मैं लेती रही हूँ ताकि मैं फिर आपके साथ शेयर कर सकूँ। अच्छा, ये अब दूसरे दिन का व्लॉग है। शावीर को हमने बोला हुआ था कि जब बेबी आएगा तो आपको बेफाओगे जो बुस है वो यहाँ की, तो वो हम आपको लेके देंगे ना। तो फिर आज वो अपने पापा के साथ गया था और वो अपने लिए ये देखें ये बुस लेके आया है। तो उसे बहुत, इसके पास इतनी ज़्यादा हैं ये जो बुस ट्रेन वगैरह होती हैं सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा हैं, लेकिन वो फिर भी आ, उसका दिल होता है जब भी जाए ना तो उसका वो यही चीज़ें उठाता है, उसे पसंद बहुत ज़्यादा है ना। तो ये एक बेबी के लिए भी वो लेके आया है टॉय, तो अभी ये निकाल के मुझे दिखा रहा था कि मैं ये बेबी के लिए लेके आया हूँ। पहले तो कह रहा था कि बेबी के लिए नहीं लेते पापा, बेबी को रहने दे, सिर्फ मेरी बुश ले लेते हैं। लेकिन फिर उसके पापा ने बोला कि नहीं बेबी के लिए भी ले लो एक, कोई जो भी आप चूज़ करोगे। फिर उसने ये चूज़ किया। फिर जब घर लेके आया फिर मुझे दिखाया कि वो ये बेबी के लिए लेके आया है। आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर है बच्चे फिर सेटल हो जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर है इसका बेबी के साथ भी हो जाएगा। अभी तो ज़ाहिर है नया नया है सारा कुछ, तो और फिर शाविर ज़ाहिर है पहले अकेला था, तो फिर ये चीज़ें <laughs> ज़ाहिर थोड़ी सी मुश्किल हो जाती हैं। मुझे लगता है बड़ों के लिए भी काफ़ी मुश्किल होता है जब आपकी कोई जगह ले ले, तो बच्चे तो फिर बच्चे होते हैं। तो शाविर को ज़ाहिर है अब ये है कि मामा जो है वो बेबी को उठाए रखती है, वो जेलस होता है, ऐसा नहीं है कि वो जेलस नहीं हो रहा, वो जेलस हो रहा है। लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ कि शाविर को ज़ाहिर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दूँ, लेकिन ज़ाहिर बेबी भी छोटा है, वो किसी भी वक्त रोने लग जाता है, <laughs> समझ भी नहीं आती वो क्यों रो रहा है, और फिर उसे फीड वगैरह भी करवाना होता है, तो फिर वो थोड़ा बहुत ना जेलस हो रहा है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता टाइम के साथ जो है वो थोड़ा सा ना हो जाएगा। अगर आप लोगों के पास कोई भी टिप हो कि बच्चों को कैसे हैंडल किया जाता है तो आप प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि फिर हेल्प हो जाती है ना। क्योंकि कभी कभी तो मुझे बिल्कुल भी समझ भी नहीं आती कि मैं इसे इसके साथ ना कैसे बिहेव करूँ, कैसे इसे समझाऊँ कि वो भी ज़ाहिर आपका भाई है। और बच्चे जो होते हैं ना वो माँ बाप के लिए सारे एक जैसे होते हैं, उनके वो कभी भी अपने बच्चों में जो है वो फ़र्क नहीं करते, लेकिन बच्चे ज़ाहिर ये चीज़ समझते नहीं हैं। जैसे अब शावीर जो है वो थोड़ा सा बड़ा हो गया है और जो बेबी है उसे ज़ाहिर मेरी ज़्यादा ज़रूरत है अभी, लेकिन शावीर ज़ाहिर ये बात नहीं समझ सकता अभी, क्योंकि वो भी इतना भी बड़ा नहीं हुआ कि ज़ाहिर ये चीज़ें समझे। खैर अभी ये देखें, ये जो बेबी का टॉय था वो हम खोल रहे थे और शावीर बिल्कुल मेरे पास बैठ के और ये देख रहा था कि क्या चीज़ें हैं। मुझे ये था कि वो शायद ये भी बोले कि ये मुझे दे दो, लेकिन उसने नहीं बोला कि ये मुझे दे दो, वो अपनी बुश के साथ ही आराम से खेलता रहा। शायद ये बहुत छोटे बच्चों वाला था तो इसलिए उसने सोचा कि ये मेरे किसी काम का नहीं है। यहाँ पे ना ये देख रहा था बस ना, तो देख के इसने मुझे वापस कर दिया था सारा ना। आ, लेकिन मुझे लगता था कि शायद ये बोले कि मुझे दे दो, लेकिन इसने नहीं बोला। खैर यहाँ पे ये जो था वो ये मैं सोच रही थी कि इस अब इन्हें किस चीज़ पे लगाऊं, फिर मैंने सोचा कि इन्हें कार सीट के, के ऊपर लगा देती हूँ। अभी फिर आगे देखूँगी कि ये किधर लगाऊंगी। और ये मैं सोच रही थी कि बेबी की कॉट के ऊपर लगा देती हूँ, तो अभी फाइनली मैंने किया, फिर देखती हूँ कि किधर किधर क्या क्या लगाती हूँ। ज़ाहिर आपके साथ भी शेयर करती रहूँगी। ये सारी चीज़ें तो मैंने ये देखें जो कार सीट है उसके ऊपर लगा दी हैं, और अब ये रह गया है और अब इसे देखती हूँ कि इसके लिए भी कहीं जगह शगह बनाते हैं। अच्छा बेबी पता नहीं ये सारी चीज़ें अभी अच्छे से कलर जो है वो उसे नज़र आते हैं या नहीं, क्योंकि मैंने सुना था कि दो वीक के बाद बच्चे को ना कलर नज़र आना स्टार्ट होते हैं, वो भी सिर्फ वाइट और ब्लैक। और ये जो कलरफुल चीज़ें होती हैं ये तो काफ़ी टाइम के बाद नज़र आती हैं। तो वैसे पता नहीं फिर ये बात सच है या नहीं। खैर यहाँ पे मैंने कुछ थोड़ी बहुत ग्रोसरी जो थी वो मेरे हस्बैंड लेके आए थे, तो मैंने छोटा सा क्लिप लिया था ताकि आपके साथ शेयर कर सकूँ। अच्छा यहाँ पे ये हैं करेले, क्योंकि अम्मी को सब्जियाँ बहुत पसंद है, <laughs> वो बिल्कुल गोश्त वगैरह जो है ना अब जैसे बना भी हुआ है घर में वो नहीं खाती, तो फिर इसलिए सब्जियाँ जो दो हैं ना वो मंगवा ली थी मैंने। ये एक भिंडी तोरी है और करेले मैंने मंगवाए हैं, और ये नीमको मंगवाई है। ये मैं मैं तो नहीं खाऊंगी, लेकिन ये अम्मी के लिए और शाविर के लिए वो दोनों जो है उनके लिए मैंने सोचा थोड़ा बहुत जो है ना वो कुछ स्नैक वगैरह है जो है वो हो जाए। और ये जो हाँ काली मोटी इलायची होती है, ये एक पैकेट और मंगवा लिया। आगे मैंने पहले लाया हुआ था लेकिन वो बिल्कुल छोटा सा होता है ना, तो इसलिए। और साथ में ये टी जो है ये भी एक पैकेट मंगवा लिया था। मैंने सोचा अभी गए हैं हस्बैंड तो ज़ाहिर है एक दफ़ा ये चीज़ें मंगवा लेती हूँ। और ये केक रस पिछली बार लेके आए थे जो कि बहुत मज़े के थे, तो इस बार फिर दोबारा से जो है वो, वो मैंने कहा था कि आप ये ले आइएगा। और ये रही बर्फ़ी। बर्फ़ी तो आजकल मीठा जो है वो तो हमारे घर में अब आता रहेगा, क्योंकि बेबी जो आया हुआ है तो फिर मीठा वगैरह जो है ना वो वैसे ही हम बहुत ज़्यादा शौकीन हैं, तो अब तो हमें बहाना मिल गया मिठाई खाने का। अच्छा यही थोड़ी बहुत जो ग्रोसरी थी जो मैंने मंगवाई है। अपना व्लॉग जो है वो मैं यहीं पे एंड कर देती हूँ। उम्मीद है ये व्लॉग भी आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ कल एक नए व्लॉग में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ कल। अल्लाह हाफिज़।